नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है the maximum amount of electrolytes and water that is 70 to 80 percent from the glomerular filtrate is reabsorbed in which part of the nephron. हम लास्ट वाले डीपीपी डिस्कशन में काफ़ी बार ये बा, बात कर चुके थे कि जो मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन होता है वो कहाँ पे होता है टीचर्स, वो होता है पीसीटी के अंदर। कहाँ होता है? पीसीटी में। तो 70 से 80 परसेंट जो हमारा electrolytes का या वाटर का मतलब सॉलिड इनका जो एब्जॉर्प्शन हो रहा है, मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन जो हो रहा है वो कहाँ पे होता है? प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में। तो आपका देख लीजिए ascending limb of loop of Henle में होगा क्या? नो। डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में होगा क्या? बिल्कुल नहीं। प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में हुआ क्या? बिल्कुल सही। तो हमारा यही आंसर आ जाएगा। Descending limb of loop of Henle भी नहीं आएगा। ठीक, तो यहाँ पे हमारा 70 परसेंट जो है वो प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में हो चुका है। और यदि हम 15 परसेंट की बात करें तो 50 15 परसेंट ऑलमोस्ट, यहाँ पे ऑलमोस्ट 15 परसेंट आपका डीसीटी में होता है। ठीक है, और जो 5 परसेंट है वो यहाँ पे होता है, यहाँ हो जाएगा 5 परसेंट। जो बचेगा रिमेनिंग वो कलेक्टिंग डक्ट में होगा और एक एक से दो परसेंट का तो रीएब्जॉर्प्शन होता ही नहीं है ना। हम क्या बोलते हैं, टोटल हंड्रेड में से टोटल हंड्रेड में से नाइन्टी एट से नाइन्टी नाइन परसेंट का रीएब्जॉर्प्शन होगा और एक से दो परसेंट ही यूरिन के अंदर जाएंगे। तो उन एक से दो परसेंट को और इस ट्वेंटी उस सेवेंटी को छोड़ के जो बाकी बचा हुआ है फिर वो कहाँ से हो जाएगा, collecting tubule, collecting duct, further जो आगे बढ़ता जाएगा तो वहाँ से थोड़ा बहुत रीएब्जॉर्प्शन उधर से भी होगा। ठीक है, तो ये यहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन का परसेंटेज हो गया। तो हमारा आंसर सही कौन सा आ जाएगा, सी आ जाएगा। देखते ही टिक करने वाला क्वेश्चन, इजी कैटेगरी।